आपको पता है दुनिया में 8 करोड़ 80 लाख यूजर्स है apple music के। अगर आप इनमें से एक भी हो या फिर अगर नहीं भी हो तो ये सारे टिप्स एंड ट्रिक्स जानने के बाद आप apple music को जरूर सब्सक्राइब कर लोगे। वैसे apple music आप iPhone as well as Android पे भी यूज कर सकते हो। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन अगर कुछ नया सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। तो सबसे पहले लिरिक्स की बात कर लेते हैं। तो apple music में सपोज ये वाला सॉन्ग मैं सुन रहा हूँ एंड यहाँ पे मेरे को लिरिक्स का ऑप्शन मिल जा रहा है। जैसे मैं इस पर टैप करूंगा यहाँ पे ऑफकोर्स मेरे को सारे लिरिक्स देखने को मिल जाएंगे, लेकिन अगर मेरे को कोई स्पेसिफिक पार्ट पे जाना है इस पर्टिकुलर सॉन्ग में तो मैं यहाँ पे ड्रैग करके उस पर्टिकुलर लिरिक पे जैसे टैप करूंगा ये सॉन्ग वहाँ से प्ले होना शुरू हो जाएगा। तो जो भी लोकेशन मेरे को ड्रैग करना है उस लोकेशन में यहाँ पे आके लिरिक्स पे टैप करके कर सकता हूँ। ऑफकोर्स एक और ऑप्शन यहाँ पे ये भी है, that is यहाँ पे आप इसको स्लाइड कर सकते हो, लेकिन जो ईजियर मेथड है वो है लिरिक्स का। अब सपोज यहाँ पे कोई भी सॉन्ग मैं सुन रहा हूँ एंड इस पर्टिकुलर सॉन्ग में कोई पर्टिकुलर लिरिक्स मेरे को किसी का शेयर करना है, तो मेरे को करना इतना है कि यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना है एंड लॉन्ग प्रेस करने के बाद वेरियस लाइंस को मैं यहाँ से आके सिलेक्ट कर सकता हूँ एंड उसके बाद मेरे को इतना ही करना है कि इसको शेयर करना है I message में। अब कितनी बार हमको कोई भी सॉन्ग सर्च करना होता है लेकिन उसका हमको टाइटल याद नहीं है, रादर हमको उस पर्टिकुलर सॉन्ग में कोई एक पर्टिकुलर लिरिक्स हमको याद है। That is for example यहाँ पे तेरी दिशा में, अब मेरे को ये वाले वर्ड्स याद है लेकिन इसका टाइटल याद नहीं है, तो फिर भी मैं इस पर्टिकुलर सॉन्ग को सर्च कर सकता हूँ। एंड उसके लिए मेरे को इतना ही करना है कि यहाँ पे सबसे पहले सर्च में आना है, उसके बाद मेरे को यहाँ पे सर्च करना है तेरी दिशा में क्यों। एंड यहाँ पे जैसे मैं सर्च पे टैप करूंगा यहाँ पे आप देख सकते हो वो सॉन्ग इसने सिलेक्ट कर लिया एंड यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ आ रहा है कि लिरिक्स में आपका तेरी दिशा में क्यों ऑलरेडी इंक्लूडेड है, इसीलिए ये वाले सॉन्ग को सिलेक्ट किया apple music ने। अब अगर मेरे को कोई भी सॉन्ग के पूरे लिरिक्स एक साथ देखने हो तो यहाँ पे सॉन्ग पे जैसे मैं लॉन्ग प्रेस करूंगा यहाँ पे मेरे को ऑप्शन मिल जाएगा व्यू फुल लिरिक्स एंड उसके बाद सारे लिरिक्स एक साथ एक ही पेज पे आप यहाँ पे देख पाओगे। चलिए अब कुछ जेस्चर्स की बात कर लेते हैं। तो कोई भी सॉन्ग में आप आते हो एंड यहाँ पे जैसे इसको लेफ्ट साइड ड्रैग करोगे यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे। अगर इस ब्लू वाले आइकन में टैप करूंगा तो प्लेइंग नेक्स्ट में ऑटोमेटिकली ये सॉन्ग ऐड हो जाएगा, लेकिन अगर ये वाले ऑरेंज वाले आइकन में टैप करूंगा तो प्लेइंग लास्ट में चला जाएगा। That is जो भी म्यूजिक आप सुन रहे होंगे उस म्यूजिक में एज ए नेक्स्ट सॉन्ग या फिर as a last song add हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको एक शॉर्टकट भी मिलता है, that is इस सॉन्ग को अगर मैं all the way right side drag कर लेता हूँ तो प्लेइंग नेक्स्ट में ऑटोमेटिकली ऐड हो जाएगा। एंड अगर इस सॉन्ग को मैं लेफ्ट साइड ड्रैग करता हूँ तो यहाँ पे मैं इसको डिलीट भी कर सकता हूँ एज वेल एज यहाँ से आके मैं इसको डाउनलोड भी कर सकता हूँ। तो यहाँ पे राइट साइड अगर आपको प्लस का आइकन दिख रहा है तो उसका मतलब है कि उस सॉन्ग को आप लाइब्रेरी में ऐड कर सकते हो। एक बार लाइब्रेरी में ऐड हो चुका है उसके बाद यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा एंड एक बार डाउनलोड हो चुका है उसके बाद यहाँ पे आपको डिलीट का ऑप्शन मिल जाएगा। एंड सिमिलरली इसको अगर मैं left side all the way drag कर लेता हूँ तो आप देख सकते हो ऑटोमेटिक डाउनलोड इसका शुरू हो चुका है। तो टाइम अगर आपको आपका बचाना है तो ऑल the way इसको लेफ्ट साइड या फिर राइट साइड भी ड्रैग कर सकते हो। अब नेक्स्ट जैसे ये वाला सॉन्ग मैं सुन रहा हूँ, यहाँ पे इसके आर्टिस्ट में जैसे टैप करूंगा तो मैं गो टू एल्बम पे सिलेक्ट करके पूरा एल्बम भी देख सकता हूँ। इतना ही नहीं, इस पर्टिकुलर आर्टिस्ट पे जैसे टैप करूंगा यहाँ पे मेरे को स्टार का ऑप्शन मिल जा रहा है। अब जैसे मैं इस पर्टिकुलर आर्टिस्ट को फेवरेट कर दूंगा ऑटोमेटिकली ये होगा आपको बेटर रिकमेंडेशन मिलेंगे इस पर्टिकुलर आर्टिस्ट से, एज वेल एज ये आर्टिस्ट जब भी कोई भी नया सॉन्ग रिलीज करेगा तो आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अब मैं देखता हूँ बहुत सारे लोग जो apple music use करते हैं वो एक फंक्शन इसमें एक्टिवेट नहीं करते। That is settings में आपको आना है म्यूजिक में, एंड यहाँ पे आपको EQ का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपका जो भी म्यूजिक का चॉइस है, जिस टाइप का म्यूजिक आप ज़्यादा सुनते हो, हार्ड रॉक सुनते हो, पॉप ज़्यादा सुनते हो, R&B ज़्यादा सुनते हो, तो उस हिसाब से आपको आपका EQ set कर लेना चाहिए। तो अगर आपके म्यूजिक से आपको बेस्ट क्वालिटी चाहिए तो यहाँ पे आके आपको EQ set कर लेना चाहिए। अब क्या आपको ये पता है कि एप्पल आपको 1 लाख सॉन्ग्स डाउनलोड करने का ऑप्शन देता है। आपको जितने ज़्यादा सॉन्ग्स आप डाउनलोड करोगे उतनी ज़्यादा स्पेस भी यूज़ होगी। लेकिन अगर आपको कोई भी सॉन्ग्स ऑफलाइन लिसनिंग के लिए डाउनलोड करने हैं तो आपको करना इतना है कि सपोज फॉर एग्जांपल ये पूरी की पूरी प्लेलिस्ट मेरे को डाउनलोड करनी है, तो इस प्लेलिस्ट में मेरे को लॉन्ग प्रेस करना है एंड यहाँ पे मेरे को डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा। एंड अगर मेरे को स्पेसिफिक सॉन्ग्स डाउनलोड करने हैं तो वो भी इस तरीके से मैं कर सकता हूँ। और अगर और भी आसान बना देना है पूरे प्रोसेस को तो फिर आपको आना है सेटिंग्स में, अगेन आपको सेम म्यूजिक में आना है एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा automatic downloads, in my case on है। अगर ये ऑप्शन आपके केस में ऑफ है तो आपको इसको ऑन कर लेना चाहिए। तो इसे हो गया कि कोई भी सॉन्ग आप लाइब्रेरी में ऐड करोगे ऑटोमेटिकली वो सॉन्ग डाउनलोड भी हो जाएगा। अब जैसे कि मैंने आपको बताया जितने ज़्यादा सॉन्ग्स आप डाउनलोड करोगे उतनी ज़्यादा आपके आईफोन की स्टोरेज भी यूज़ होगी। तो वो अगर आपको बीट करना है तो उसके लिए आपको आना है म्यूजिक में एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऑप्टिमाइज स्टोरेज, इसको आपको ऑन कर लेना है एंड उसके बाद आपका जो भी चॉइस है वो सिलेक्शन आप यहाँ से आके कर सकते हो। अब कोई भी सॉन्ग अगर आप apple music में देखते हो एंड अगर आपको ये जानना कि ये सॉन्ग कौन से एल्बम में है तो आपको यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करना है एंड उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाएगा शो एल्बम का। जैसे आप शो एल्बम करोगे इस एल्बम में बाकी के जितने भी सॉन्ग्स है वो सब यहाँ से आके आप देख सकते हो। अब नेक्स्ट जो टिप है वो ऑनेस्टली मैं आपको बता रहा हूँ मेरे को भी नहीं पता थी, तो उसके लिए हम लाइब्रेरी में आएंगे एंड यहाँ पे हम आएंगे प्लेलिस्ट में। उसके बाद न्यू प्लेलिस्ट पे क्लिक करके एक न्यू प्लेलिस्ट हम क्रिएट कर लेते हैं। अब इस प्लेलिस्ट में आपको आपके मनपसंद सॉन्ग्स आप ऐड कर ही सकते हो, लेकिन इस प्लेलिस्ट में एक और आपको ऑप्शन मिल जाता है, that is जैसे आप इस पर्टिकुलर कैमरा पे टैप करोगे आप यहाँ पे टेक फोटो या फिर चूज फोटो क्लिक करके आपका खुद का पिक्चर इस पर्टिकुलर प्लेलिस्ट में ऐड भी कर सकते हो। तो अब तक मैं जब भी प्लेलिस्ट कोई भी क्रिएट करता था बाय डिफॉल्ट यहाँ पे एक थंबनेल सेट हो जाता था, लेकिन अब मेरी प्लेलिस्ट में मैं अपना खुद का पिक्चर यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ। अब प्लेलिस्ट की बात निकली है तो अगर आप कोई भी प्लेलिस्ट अपनी क्रिएट करते हो उसके बाद उस पर्टिकुलर प्लेलिस्ट को आप शेयर भी कर सकते हो। That is जैसे आप लॉन्ग प्रेस करोगे यहाँ पे आपको शेयर प्लेलिस्ट का ऑप्शन मिल जाएगा। अब नेक्स्ट जो ट्रिक है मैं आपको स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा, आपको ज़रूर से ज़रूर ट्राई कर लेना चाहिए एंड उसके लिए हम आएंगे लिसन now में। लिसन now में आप जैसे आओगे यहाँ पे आपको मेड फॉर you में कुछ क्यूरेटेड लिस्ट देखने को मिल जाएगी। For example getup mix यहाँ पे आपको दिख जाएगा, या फिर कुछ केसेस में आपको न्यू म्यूजिक मिक्स दिख जाएगा, फेवरेट मिक्स दिख जाएगा। अब ये सब क्यूरेटेड लिस्ट ऑफ सॉन्ग्स जो है वो स्पेसिफिकली आपके लिसनिंग के लिए बनाए जाते हैं। तो आपके लिसनिंग के हिस्ट्री के बेसिस पे ये पूरी लिस्ट बनाई गई होती है। तो इनमें से आप कोई भी लिस्ट पे जैसे टैप करोगे आप नोटिस करोगे कि apple music ने सही तरीके से आपके पसंद के सॉन्ग एक साथ यहाँ पे डाल दिए हैं। तो apple music अगर आप यूज़ कर रहे हो तो लिसन now पे ज़रूर आपको ये ऑप्शन आके यूज़ कर लेना है। अब क्या आपको ये पता है कि शज़ाम का जो ओनर है वो खुद एप्पल ही है। तो शज़ाम एंड एप्पल का जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ही बढ़िया तरीके से चलता है आपके आईफोन में। तो एवरी टाइम कोई भी सॉन्ग आप सुन रहे हो एंड अगर आपको ये जानना कि कौन सा सॉन्ग है, आपको सिर्फ इतना ही करना है, कंट्रोल सेंटर में आके आप जैसे शज़ाम एक्टिवेट करोगे आपका शज़ाम उस पर्टिकुलर सॉन्ग को आइडेंटिफाई तो कर ही लेगा, लेकिन प्लस आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जिस पे टैप करके आप डायरेक्टली apple music पे जा सकते हो एंड वहां से जाके उस म्यूजिक को डाउनलोड कर सकते हो, लाइब्रेरी में ऐड कर सकते हो या फिर स्ट्रीम कर सकते हो। अब अगर आप क्लॉक में आते हो एंड कोई भी अलार्म यहाँ पे सेट करते हो तो जैसे आप साउंड पे क्लिक करोगे आपको कुछ लिमिटेड ऑप्शन मिल जाते हैं। आप इनमें से कोई भी साउंड का ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो, लेकिन अगर आप बोर हो चुके हो ये सब साउंड से, अगर आपको कुछ नया चाहिए तो फिर यहाँ पे आपको apple music काम आएगा। तो जैसे आप यहाँ पे ऑल the way ऊपर आओगे यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा पिक अ सॉन्ग का, जिसके ऊपर आप जैसे ही टैप करोगे आपकी लाइब्रेरी यहाँ पे ओपन हो जाएगी। उसके बाद जो भी सॉन्ग आप ऐड करना चाहते हो वो सॉन्ग यहाँ से आके आप ऐड कर सकते हो। तो जैसे आप इसको सिलेक्ट करोगे आप देख सकते हो अब आपका जो अलार्म है उसका साउंड चेंज हो चुका है। तो अगर वो इनबिल्ट साउंड से आप बोर हो चुके हो तो apple music से साउंड आप आपके अलार्म में सेट कर सकते हो। अब नेक्स्ट ट्रिक के लिए हम म्यूजिक में नहीं आएंगे, हम आएंगे फोटोज़ में। फोटोज़ में एल्बम्स में आने के बाद कोई पर्टिकुलर एल्बम यहाँ पे जैसे आप ओपन करोगे यहाँ पे आपको ट्रिपल डॉट का ऑप्शन मिल जाएगा एंड उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है प्ले मेमोरी वीडियो। तो इसमें होगा कि जो भी सॉन्ग्स या फिर वीडियोस इस पर्टिकुलर एल्बम में वो ऑटोमेटिकली एक मेमोरी में कन्वर्ट हो जाएंगे। अब ये तो आपको पता ही होगा, लेकिन यहाँ पे आप जैसे ही टैप करोगे यहाँ पे आपको apple music का ऑप्शन मिल जाएगा। इस पर आप जैसे टैप करोगे ये जो म्यूजिक बैकग्राउंड में चल रहा है इस पर्टिकुलर मेमोरी में वो आप चेंज कर सकते हो टू your liking. And उसके लिए अगेन यहाँ पे प्लस पे टैप करेंगे। अब आपके apple music से आपको जो सॉन्ग पसंद है, जो आपका फेवरेट सॉन्ग है, वो आप यहाँ पे आके सर्च भी कर सकते हो या फिर आपके टॉप सजेशन या फिर जस्ट फॉर you से सिलेक्ट भी कर सकते हो। अब नेक्स्ट मैंने यहाँ पे एक ऐसा सॉन्ग सिलेक्ट किया है जैसे ये मेमोरी अगर मैं इंस्टाग्राम या फिर यूट्यूब पे शेयर करता हूँ तो वहाँ पे ब्लॉक हो सकता है ये पर्टिकुलर सॉन्ग। तो इन that case यहाँ पे जैसे मैं एरो पे क्लिक करूंगा यहाँ पे मेरे को एक ऑप्शन मिल जाएगा choose shareable sound track. That is आपके apple music या फिर आपके आईफोन ने ऑटोमेटिकली ये समझ लिया कि ये वाला जो सॉन्ग है वो शेयरेबल नहीं है, आपको रादर एक ऐसा ट्रैक चूज कर लेना चाहिए जो आप यूट्यूब या फिर इंस्टाग्राम पे शेयर कर सकते हो। अब वापस हम आते हैं म्यूजिक में एंड यहाँ पे हम आते हैं ब्राउज में। अब ब्राउज में एक और ऑप्शन है जो ज़्यादातर लोगों को नहीं पता होगा, that is आपको ऑल the way नीचे आना है क्योंकि ये ऑप्शन बहुत ही नीचे छिपा हुआ है। एंड यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा चार्ट्स का। जैसे आप चार्ट्स पे टैप करोगे यहाँ पे आपको दुनिया भर के टॉप सॉन्ग्स मिल जाएंगे। That is top songs यहाँ पे मिल जाएंगे। कोई स्पेसिफिक सिटी के टॉप सॉन्ग भी यहाँ पे देख सकते हो, ग्लोबल देख सकते हो, टॉप 100 इंडिया देख सकते हो। तो आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं।
यूएस के टॉप 100, यूके के टॉप 100, तो जो भी टॉप सॉन्ग्स वर्ल्ड के हैं वो अगर आपको देखने हैं तो यहाँ पे आपको चार्ट्स के अंदर ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम इतना ही है कि apple music ने इसे ऑल the way नीचे जाके छिपा के रखा है ये ऑप्शन। अब से फॉर एग्जाम्पल आपका कोई मूड अलग सा है आज, जैसे कि आपका मूड हैप्पी है, तो आपको करना इतना है कि सर्च में आना है एंड आपको हैप्पी सॉन्ग्स यहाँ पे सर्च करने हैं। तो सिर्फ आपको इस सर्च पे टैप करना है एंड यहाँ पे आपको लिखना है हैप्पी। जैसे हैप्पी करके सर्च करोगे यहाँ पे आपको वो प्लेलिस्ट या फिर वो सारे एल्बम्स दिख जाएंगे जो एक हैप्पी मूड के लिए क्रिएट किए गए हैं। तो कहने का मतलब अपने सॉन्ग के हिसाब से सर्च कर सकते हो, एल्बम सर्च कर सकते हो, आर्टिस्ट सर्च कर सकते हो, प्लेलिस्ट सर्च कर सकते हो, radio shows, radio episodes, stations, music videos. लेकिन अगर आपके मूड के हिसाब से कुछ सर्च करना है तो वो भी आप apple music में आके कर सकते हो। अब नेक्स्ट एंड आखिरी जो ट्रिक है अगेन बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो फॉर एग्जांपल ये वाला सॉन्ग मैं सुन रहा हूँ, मेरे को सिर्फ इतना ही करना है कि मेरे को अपने सीरी को एक्टिवेट करना है एंड यहाँ पे कमांड बोलना है मेक अ स्टेशन। तो जैसे मैंने मेक अ स्टेशन बोला, यहाँ पे आप देख पाओगे जो भी सॉन्ग्स इस पर्टिकुलर सॉन्ग से रिलेटेड है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे आके ऐड हो जाएंगे। तो अगर आपको कोई भी सॉन्ग पसंद आ रहा हो तो उस सॉन्ग से रिलेटेड पूरी स्टेशन क्रिएट कर सकते हो यहाँ पे। तो apple music के टिप्स एंड ट्रिक्स अगर आपको इंटरेस्टिंग लगे तो आपको सिर्फ इतना ही करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल पे पहली बार आप सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहिए ologyntech in hindi, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।